Hello everyone, good evening. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. आज हम स्टार्ट करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन, और उसमें आज हम देखेंगे memory, memory hierarchy, memory representation and its addressing. ये सब आज हम देखने वाले हैं और बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है क्योंकि ऐसी छोटी-छोटी बारीकियां आज आपको पता चलेगी मेमोरी के बारे में, जिससे आपको समझ में आएगा कि किसी क्वेश्चन को क्विकली कैसे सॉल्व किया जाता है। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो स्टूडेंट्स को आती है मेमोरी चैप्टर में वो ये है, सर कंसेप्चुअली सब समझ में आया था, जो छोटी-छोटी चीजें रहती ना वो समझ में नहीं आती कि एड्रेस निकला कैसे। एड्रेस में तो बाइट दे रखी थी, वर्ड दे रखे थे साइज में, और एड्रेस में बिट्स आ गई। ये वर्ड से बिट्स या बाइट से बिट कैसे कन्वर्ट हुआ समझ नहीं आया, तो वो आज आपको समझ आने वाला है फॉर श्योर। तो चलो जल्दी से मुझे कंफर्म कर दो कि आप सब लोग रेडी हैं आज की लर्निंग के लिए या नहीं। तो चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को। बिफोर we start मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर दूं उन लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। मेरा नाम विश्वदीप है और मैं इस चैनल पे एज चैनल एडिटर काम करता हूं और आपको बहुत सारी लर्निंग प्रोवाइड कराने की कोशिश करता हूं, वो भी फ्री में। I have written GATE exam myself multiple times in computer science, ranks, masters, experience, बहुत कुछ, सब कुछ एक ही चीज के लिए, और हम दोनों एक ही चीज के लिए मेहनत करते हैं, आप और मैं, और वो क्या है? आपका अच्छा करियर। हम दोनों एक ही चीज के लिए निरंतर लगातार सोचते रहते हैं, और वो क्या है? आपका अच्छा करियर, आपकी अच्छी लर्निंग। और उसके लिए आपको इस चैनल पे ढेर सारे प्लेलिस्ट मिलेंगे, ढेर सारे वीडियोस मिलेंगे, लाइव रिकॉर्डेड सब कुछ। और अगर आपको एक्सप्लोर करना है और सीखना है तो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे सीखो बॉस, बहुत कुछ फ्री में मिल जाएगा। क्या करना है उसके लिए अनअकैडमी डॉट कॉम पे जाओ या अनअकैडमी लर्नर ऐप डाउनलोड करके gate ईएससी कैटेगरी में अपना बनाओ अकाउंट, मेरी प्रोफाइल सर्च करके फॉलो करो और वहां पे आपको मिलेंगी क्लासेस, स्पेशल क्लासेस। ये एकदम फ्री क्लासेस हैं और ये सारी क्लासेस को अनलॉक करने के लिए आप कोड यूज करो वीदीप टेन। अगर आप लोग स्पेशल क्लास अटेंड करते हो तो आपको मिलेगा क्या? इंटरेक्टिव क्लासेस हैं, पोल्स की फैसिलिटी है, रेज ए हैंड की फैसिलिटी है, मतलब लाइव क्लास में आप बात कर सकते हो। हाँ जी, जैसे आप फोन कॉल पे बात करते हो ना, वैसे एजुकेटर के साथ, ताकि आपको आपका डाउट सॉल्व हो जाए। Never miss a class means आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे, लेक्चर नोट्स और वीडियो डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको मेरी सारी प्रीवियसली टेकन स्पेशल क्लासेस चाहिए, ये लिंक पे पहुंच जाओ, सब ऑर्गेनाइज्ड वे में मिल जाएंगी। अगर आप लोगों का एम है कि आपको अच्छी प्रिपरेशन करनी है और अच्छी रैंक चाहिए, जितनी अभी करंट मेहनत कर रहे हो या जितना टाइम आप अभी करंटली दे रहे हो अपनी gate प्रिपरेशन के लिए, उतनी ही मेहनत में तो आपकी प्रिपरेशन बहुत ज्यादा एफिशिएंट होनी चाहिए। उसका जो थ्रूपुट है, सही टेक्निकल लैंग्वेज में कहा जाए तो वो मैक्सिमम होना चाहिए कि maximum marks in the regular time whatever you are giving. और वो एफिशिएंट कैसे हो सकती है प्रिपरेशन, उसके लिए आपको पहले से पता होना चाहिए कि आप क्या करना है, कब क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या इग्नोर करना है और क्या नहीं करना है, क्या मिस्टेक अवॉइड करनी है और क्या करनी है, किस चीज को आपको ज्यादा ध्यान देना है, फोकस करना है ज्यादा ज्यादा टाइम के लिए और किस चीज को कम। ये सब खुद के एक्सपीरियंस से आना मुश्किल है, इसलिए टाइम वेस्ट ज्यादा हो जाता है, इसलिए एफिशिएंसी आती है कम। अगर आपको एफिशिएंसी बढ़ानी है, एक स्ट्रक्चर्ड वे में लर्निंग करनी है, तो आप आओ अनअकैडमी प्लस पे। यहां मिलेंगे आपको live interactive classes, daily practice problems, weekly quizzes, doubt solving और भी बहुत सारी ऐसी चीजें जिससे आपकी प्रिपरेशन जो रहेगी वो हमेशा ऑर्गेनाइज रहेगी, हमेशा स्ट्रक्चर्ड और सिस्टमेटिक रहेगी। ये अनअकैडमी प्लस पे आपको मिलेगा गाइडेंस ऑफ एजुकेटर्स जो आपको बताएंगे कि कब कैसे क्या करना है और क्या अवॉइड करना है किसी कोर्स को पढ़ते वक्त। और ये अनअकैडमी प्लस का Subscription आप वेरियस ड्यूरेशन के लिए खरीद सकते हैं, 3 months, 6 months, 12 months, 18 months, 24 months. Any duration subscription you take, अगर आप कोड लगाएंगे ये चेकआउट के टाइम वीदीप 10, तो आपको मिलेगा 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट। बट ये कोड कोई Subscription का डिस्काउंट कोड ही नहीं है। ये देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट कोड है जो आपके और मेरे बीच में कनेक्शन बनाएगा, आपके और मेरे बीच में इमोशनल कनेक्शन बनाएगा। ये एक टीम कोड है, आपका और मेरी टीम का जो स्ट्रांग बॉन्ड बनेगा उस पर्टिकुलर चीज का Representation है ये। तो अगर आप चाहते हो कि मेरा पर्सनल गाइडेंस मिले, मेरी टीम का सपोर्ट आपको मिले, यूज करो कोड, Subscription ले लो, डिस्काउंट के साथ ही साथ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे। अगर आप लोगों को पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन चाहिए तो आप आइकॉनिक की तरफ जाओ, जिसमें प्लस के बेनिफिट्स के अलावा मिलेंगे personal coach, one on one guidance जो आपको देंगे, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी बना के देंगे आपके पर्सनल वाली, फिर कस्टमाइज स्टडी प्लान देंगे, आपका परफॉर्मेंस ट्रैक किया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को होता है वो ये पर्सनलाइज टेस्ट एनालिसिस होगी आपकी, स्टडी बूस्टर सेशन मिलेंगे आपको और डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलेंगे आपको जो भी इंस्ट्रक्टर्स होंगे उनके थ्रू। ये सब मिलेगा आपको आइकॉनिक में। प्लस के अलावा आइकॉनिक Subscription भी आप 6, 12, 18, 24 मंथ्स के लिए ले सकते हैं। Subscription के दौरान अगर आप यूज करेंगे कोड वीदीप10, आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस और मेरी टीम का सपोर्ट इंक्लूडिंग 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अनअकैडमी प्लस के प्राइसेस जो हैं हाइक होने वाले हैं, तो अगर आप चाहते हो कि बिना हाइक के ही प्राइस, कम प्राइस में आप Subscription लो, ज्यादा पे ना करो, जो जल्दी से Subscription ले लो। कोड तो आपको याद ही है।
दो नई बैचेस भी स्टार्ट हुई हैं 22, 23 के लिए, तो अगर आपका टारगेट 23 भी है तो भी, और अगर आपका टारगेट gate 22 भी है तो भी आपको Subscription के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, नई बैच आराम से एक्सेसिबल मिल जाएगी। स्टार्ट करेंगे सेशन को। नया चैप्टर है तो नई एनर्जी चाहिए, आप लोगों का रेडी रहना बहुत जरूरी है। तो जल्दी से मैसेज करो कि are you guys ready to learn, फिर हम स्टार्ट करते हैं सेशन। जल्दी बताओ रेडी हो? जल्दी से चलो। ओके, तो स्टार्ट करते हैं लर्निंग। और सबसे पहली चीज जो हम आज स्टार्ट करेंगे वो है आज का सबसे बेसिक डेफिनेशन, मेमोरी क्या होती है। मेमोरी एक ऐसी चीज है सर जिसमें सब फालतू की चीजें पड़ी हैं, काम की चीजें याद ही नहीं रहती। मैंने आपकी मेमोरी का नहीं पूछा, मैं मेरे कंप्यूटर सिस्टम की मेमोरी के बारे में बात कर रहा हूं, है ना। आपको सारी फालतू की चीजें डेफिनेटली याद रहती हैं, पक्का याद रहती हैं, किसने क्या किया, क्या पहना, क्या नहीं पहना, कौन कहां गया, क्या कर रहा है, किसका अच्छा रिजल्ट नहीं आया, किसने क्या क्या बुरा कर दिया, सब पूरी पंचायती आपके दिमाग में एकदम कंट्रोल एस की तरह सेव्ड रहती है। बट जहां मैंने पूछा ये फॉर्मूला, सर वो रिवाइज नहीं किया ना, दो महीने हो गए इसलिए याद नहीं है। तो क्या ये ऐसी फालतू की चीजें रिवाइज करते हो तुम लोग? रिवाइज करते हो नहीं ना? क्यों याद रहती है? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट की बात है, है ना। तो अगर आपका इंटरेस्ट रहेगा ना इन चीजों में, सीखने की अगर भूख रहेगी ना, तो चीजें याद रहती है, मेमोरी अच्छी हो जाती है। डिवाइस की मेमोरी एक ऐसी डिवाइस कंप्यूटर सिस्टम में जो कंटेंट को स्टोर करने के काम आती है, उसे क्या बोलते हैं हम? मेमोरी। बट सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट यहां निकल के आता है वो ये है कि हम कंप्यूटर सिस्टम में एक सिंगल मेमोरी यूज नहीं करते हैं। आपने सीखा होगा कि आप एक मेमोरी यूज करते हो, बहुत बड़ी होती है, 500 जीबी या 1 टीबी की हार्ड डिस्क। फिर एक रैम अलग टाइप की मेमोरी आती है, हाँ जी 4 जीबी, 8 जीबी, 6 जीबी की कुछ। फिर कैश मेमोरीज अलग होती हैं, रजिस्टर्स अलग होते हैं। इतनी अलग अलग लगाने की जरूरत क्या, इतनी वेराइटी क्यों? नहीं सर हम इंडियंस हैं, हमको सब में वेराइटी चाहिए, ऐसा थोड़ी होता है। इतनी वेराइटी क्यों? इतनी वेराइटी इसलिए क्योंकि हम एक मेमोरी यूज नहीं करते हुए एक हायरार्की ऑफ मेमोरी यूज करते हैं, और उसका रीजन है, क्या रीजन है कोई बता सकता है जल्दी से मुझे? क्या रीजन है कि हम मेमोरी नहीं Memory Hierarchy यूज करते हैं? और उसका रीजन है ये, Memory Hierarchy जो यूज होती है वो होती है जब हम परफॉर्मेंस इशू की बात करते हैं। अगर हम परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो Memory Hierarchy यूज होती है। जब हम Memory Hierarchy यूज करते हैं तो हमारे दो गोल होते हैं उसको यूज करने के। एक, पैसा कम से कम देना पड़े, है ना, वो तो हर किसी की चाहत होती कि कम पैसे में ज्यादा मिल ही जाए, तो वही हम चाहते हैं कि हम पर बिट, एक बिट को स्टोर करने के लिए जो कॉस्ट दे रहे हैं ना वो कम से कम दे, इसीलिए लिखा है टू मिनिमाइज। साथ ही साथ मेमोरी सीपीयू जब एक्सेस करे तो परफॉर्मेंस इंक्रीज भी हो, मतलब कि मेमोरी को एक्सेस करने की जो स्पीड है वो स्पीड मैक्सिमम रहे। किसकी? कौन करेगा ये एक्सेस? कौन करेगा मेमोरी? सीपीयू। तो सीपीयू का मेमोरी को जो एक्सेस करेंगे उस एक्सेस के लिए जो स्पीड आएगी वो मैक्सिमम रहे। तो हम चाहते हैं कि स्पीड बढ़े प्लस कॉस्ट भी कम रहे, इसलिए मल्टीपल टाइप्स की मेमोरी हम यूज करते हैं, ताकि क्या हो पाए कि हम बहुत ज्यादा ऐसा भी ना हो कि स्पीड बढ़ाने के चक्कर में एक ऐसी मेमोरी लगा दी जो बहुत फास्ट है बट पैसा ज्यादा देना पड़ गया, प्रॉब्लम। अगर हम पैसा कम करने लगे तो हो सकता है हमने ऐसी मेमोरीज लगा दी जो बहुत स्लो है, उसकी वजह से ये भी खत्म। तो एक अच्छा perfect balance of these two we will use. ठीक है, अब बात करते हैं आगे की Memory Hierarchy. तो Memory Hierarchy में हम चार लेवल ऑफ मेमोरी की बात करते हैं जो हम एक जनरल किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आती है सबसे छोटी इंटरनल मेमोरीज। इंटरनल मेमोरीज में हमारे पास आता है सबसे पहले तो सीपीयू के रजिस्टर्स और आता है कैश, है ना, सी ए सी एच ई वाला कैश, सी ए सी एच ई वाला कैश है ना, सी ए एस एच वाला कैश नहीं, वो कैश है, ये कैश है, कैश है नहीं कैश। फिर आता है मेन मेमोरी। मेन मेमोरी इनसे थोड़ी बड़ी होती है और स्लो भी होती है। ये फास्ट है, छोटी छोटी मेमोरीज यूज करते हैं बट फास्टर होती है। मेन मेमोरी थोड़ी बड़ी और थोड़ी स्लो इनके कंपैरिजन में। मेन मेमोरी में हम यूज करते हैं एक तो रैम और दूसरा रोम। थर्ड है सेकेंडरी मेमोरी। सेकेंडरी मेमोरी में जो जनरल कंप्यूटर सिस्टम्स में आते हैं वो हार्ड डिस्क ड्राइव आता है या एसएसडी आने लगी है आजकल, है ना। और सबसे लास्ट में आता है टर्शियरी मेमोरी। टर्शियरी मेमोरी में आते हैं टेप ड्राइव्स जो हम यूजर यूज नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि हमको इतना ज्यादा परसिस्टेंट डेटा की जरूरत ही नहीं है। वन टीबी is enough secondary memory में, है ना, उतना इनफ होता है। ये उनके लिए है जो मल्टीमीडिया पे काम करते हैं या फिर उनके लिए जो मूवी मेकिंग में काम करते हैं, जिनको थाउजेंड्स ऑफ जीबी का डेटा स्टोर करना पड़ता है for the very very long time, इसलिए टेप ड्राइव्स यूज में आती हैं इन टर्शियरी मेमोरी में। हम इसको यूज नहीं करते, तीन लेवल की ही मेमोरी हम यूज करते हैं। अच्छा, कोई पूछ रहा है आपकी नोशन लिंक कहाँ मिलेगी? इस वीडियो को थोड़ा सा बैक करो, खींच के ले जाओ, जहां पे मैं अपनी प्रोफाइल दिखाता हूं उसके नेक्स्ट पेज पे एक लिंक देखता हूं, यहां पे नीचे की तरफ मिलेगी, मेरी नोशन पेज की लिंक मिल जाएगी।
ये रही नोशन पेज की लिंक है ये, इस पे सारी स्पेशल क्लासेस आपको मिल जाएंगी। चलो वापस आते हैं, अब इनकी स्पेशलिटीज देखते हैं। अच्छा ये बताओ कि इन सब में से सबसे फास्टेस्ट मेमोरी कौन सी होगी, किसकी स्पीड सबसे ज्यादा और किसकी स्पीड सबसे कम? स्पीड के मामले में अगर देखा जाए तो ये सबसे फास्टेस्ट है और ये सबसे स्लोएस्ट है। तो मैं बॉटम से टॉप जाऊंगा तो स्पीड इंक्रीज होगी या टॉप से बॉटम आऊंगा तो इंक्रीज होगी? इंक्रीज अगर होगी तो ये इधर स्पीड इंक्रीज होगी। तो ये एरो क्या शो कर रहा है? एरो क्या शो कर रहा है? Arrow is showing the direction of increment, कि किस डायरेक्शन में एक्सेस स्पीड इंक्रीज होगी। अच्छा एक सिंपल सी चीज बताओ, आप सबने मैथ्स तो पढ़ा ही है, बेसिक एकदम बेसिक वाला फिजिक्स भी पढ़ा है, स्पीड और टाइम में कुछ रिलेशन होता है? अगर स्पीड इस डायरेक्शन में बढ़ रही है तो किस मेमोरी का एक्सेस टाइम कम होगा और किसका ज्यादा, बता सकते हो? इसका एक्सेस टाइम सबसे कम, इसका एक्सेस टाइम सबसे ज्यादा। तो एक्सेस टाइम किधर से? टॉप से बॉटम की तरफ इंक्रीज होगा। ये देखो, ये ठीक है। साइज की बात करो, साइज की बात करो, साइज की बात करो तो साइज इंटरनल सबसे छोटी और ये टर्शियरी मेमोरी सबसे बड़ी, तो साइज इंक्रीज होगी इस तरीके से, है ना। अब आप एक और पॉइंट के बारे में बात करेंगे कि सीपीयू सबसे ज्यादा किस मेमोरी को एक्सेस करता है। Frequency of CPU access, frequency of access by CPU. सबसे ज्यादा सीपीयू किसको एक्सेस करता है? इंटरनल को, उससे थोड़ा कम मेन मेमोरी को, उससे थोड़ा कम हार्ड डिस्क को, सबसे कम टर्शियरी मेमोरी को। तो सीपीयू जो है उसका एक्सेस फ्रीक्वेंसी क्या होगी, कहां सबसे ज्यादा होगी? इंटरनल में ज्यादा होगी, तो इंक्रीमेंट बॉटम टू अप होगा। सीपीयूज फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सेस, है ना। अब ये बताओ कि इन चारों में से सबसे कॉस्टली मेमोरी कौन सी होगी? ये वाली, उससे सस्ती ये, उससे सस्ती ये, उससे सस्ती ये। नहीं समझ में आ रहा है? अच्छा एक एग्जांपल लेता हूं मैं। आप अगर मार्केट में एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क खरीदने जाते हो तो क्या आपको 3000 अराउंड या 4000, लेट्स से 4000 अराउंड में 1 टीबी हार्ड डिस्क मिल जाती है? तो 4000 रुपीस स्पेंड करके आपने कितना साइज का डेटा स्टोरेज खरीदा? 1 टीबी मींस 1000 जीबीज।
थाउजेंड जीबीज मिल गया। अब मैं आपसे पूछता हूं कि वही चीज आपको अब मेन मेमोरी के लिए करनी है, रैम चिप लेके आओ। अगर आपको एक पर्टिकुलर रैम चिप लानी है ना चार जीबी की, तो वो आती है करीबन two thousand, fifteen hundred, eighteen hundred something, चलो मान लेते हैं टू थाउजेंड। टू थाउजेंड में आपको सिर्फ चार जीबी का रैम मिल रहा है। इधर टू थाउजेंड खर्च किया तो चार जीबी की रैम मिली, इधर टू थाउजेंड में आपको अगर हाफ देखो फोर थाउजेंड में आपको वन टीबी मतलब टू थाउजेंड में फाइव हंड्रेड जीबी मिल गया, five hundred GB two thousand, four GB two thousand. एक बाइट को या एक बिट को स्टोर करने के लिए किसमें ज्यादा पैसा दिया आपने? रैम में दिया, हार्ड डिस्क में कम दिया। क्यों? अब इतना तो समझ आ रहा है ना, इधर आपने जितना टू थाउजेंड रुपीस दिया उसमें आपको फाइव हंड्रेड जीबी मिल पा रहा है, इधर टू थाउजेंड रुपीस में आपको मिल रहा है सिर्फ चार जीबी। तो अगर टू थाउजेंड रुपीस दिए आपने चार जीबी को स्टोर करने के लिए, इधर आपने टू थाउजेंड रुपीस दिए कितना, फाइव हंड्रेड जीबी को स्टोर करने के लिए, तो एक बाइट को स्टोर करने के लिए ज्यादा पैसा किसमें लगा? रैम में लगा, है ना? आया बात समझ में? आई बात समझ में? तो इसका मतलब है कि एक बिट या एक बाइट को स्टोर करने के लिए इंटरनल मेमोरी में आपको ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा as compare to main memory. Main memory में ज्यादा खर्च करना पड़ेगा सेकेंडरी मेमोरी के कंपैरिजन में, और इसमें सबसे कम। तो अगर हम बताएं कि पर बिट का स्टोरेज कॉस्ट किसमें सबसे कम होगा, यहां, और ज्यादा कहां होगा, इंटरनल में। किसी ने पूछा था सर पर बिट स्टोरेज कॉस्ट क्या है, ये है, एक बिट को स्टोर करने के लिए कितना पैसा आप देंगे, इंटरनल में बहुत ज्यादा देना पड़ेगा, यहां कम। और ऐसा होता क्यों है? स्पीड, स्पीड ज्यादा है इसकी, बहुत क्विकली एक्सेस हो जाता है। रैम और हार्ड डिस्क में रैम बहुत क्विकली एक्सेस हो जाता है, इसीलिए कम पैसे में आप कम, ज्यादा पैसे में आप कम जीबी भी लोगे बट स्पीड अच्छी मिल जाएगी। इसीलिए तो इन दोनों को बैलेंस करने के लिए ही तो हमको हायरार्की यूज करनी है। समझ आई बात? ठीक है, चलो। Speed of memory depends on what? Its construct, how it is designed. किस तरीके से वो डिजाइंड है उस पर डिपेंड करेगा, किस तरीके से वो बनी है उस पर डिपेंड करेगा। हार्ड डिस्क बना होता है मैग्नेटिक डिस्क टाइप का, तो उसका स्पीड बहुत स्लो होता है क्योंकि उसमें रीड राइट का मैकेनिज्म अलग होता है। रैम रोम बनी होती है सेमीकंडक्टर बेस्ड मेमोरीज, इसलिए फास्ट होती है। कैश मेमोरी और भी स्पेशल टाइप की रैम होती है जो एस रैम टाइप की चिप होती है, तो वो और भी फास्ट होती है। तो इनका जो कंस्ट्रक्ट रहता है उस पर डिपेंड करता है कि स्पीड कैसे होगी, जिस तरीके से वो डिजाइंड है और बनी हुई है हार्डवेयर टाइप के। अब इससे ज्यादा डिटेल आपको नहीं चाहिए, आप Computer Science के स्टूडेंट हो, आपको एप्लीकेशन बेसिस पढ़ना है, आपको डिजाइन बेसिस नहीं पढ़ना है। डिजाइन इलेक्ट्रॉनिक्स वाले पढ़ते हैं, है ना। चलो अब बात करते हैं कि अगर हमारे पास कुछ अलग-अलग मेमोरीज दे रखी हैं, M1, M2, M3, तीन मेमोरीज हैं अलग-अलग, M1, M2, M3, ये समझ लो कैश मेमोरी, ये मेन मेमोरी, ये हार्ड डिस्क। तीनों का साइजेस दे रखा है बिट्स में कि M1 का साइज है S, S1 bits, M2 का साइज है S2 bits और M3 का साइज है S3 bits. फिर तीनों का एक बिट को स्टोर करने का कॉस्ट दे रखा है। एक बिट को स्टोर करने के लिए M1 में आपने इतना पैसा दिया, M2 में इतना दिया, M3 में इतना दिया, सिर्फ एक बिट को स्टोर करने के लिए। अब आपको कैलकुलेट करना है average cost of memory, that per bit आपने ऑन एन एवरेज कितना पैसा दिया। तो पहले तो पूरी कॉस्ट निकालो आप कि टोटल कॉस्ट कितनी पे की है आपने, total cost divide by total size bits में, तो क्या मिल जाएगा आपको, एवरेज मिल जाएगा। तो टोटल कॉस्ट कैसे निकालेंगे, M1 का कॉस्ट निकालो, F, S1 size की बिट्स का S1 size है M1 का और एक बिट का कॉस्ट है C1, तो कॉस्ट ऑफ M1 memory कितना आ जाएगा, S1 into C1। M2 का कॉस्ट कितना आ जाएगा, S2 into C2। अब ये मैथमेटिक्स है यार, सिंपल, ये तो तुमने बेसिकली बचपन से पढ़े होंगे कि अगर एक मेमोरी का साइज S1 है, एक बिट S1 bits है, इतनी नंबर ऑफ बिट्स हैं, एक बिट का स्टोरेज कॉस्ट इतना है, तो S1 bits का कितना होगा, S1 into C1। Similarly S2 into C2, यहां पे S3 into C3 मिल गया। तो टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी मेमोरी की, टोटल Memory Hierarchy कॉस्ट, पूरे मेमोरी सिस्टम की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, S1 C1 plus S2 C2 into, हटा देता हूं, डायरेक्टली लिख देते हैं, प्लस S3 C3, ये हो गई टोटल कॉस्ट। अब इस कॉस्ट को डिवाइड कर दो टोटल साइज से, टोटल साइज ऑफ मेमोरी कितनी होगी, S1 plus S2 plus S3, ठीक है। तो आपको क्या मिल जाएगा, एक बिट को स्टोर करने के लिए कितना आपने पैसा दिया, इतना टोटल पैसा दिया आपने, किसके लिए, सारी मेमोरीज का कुल मिला के। अगर आपको एवरेज निकालना है कि एक बिट के लिए कितना पैसा दिया, तो तीनों मेमोरीज का मिला के इतना साइज होता है S1 plus S2 plus S3, इतना साइज का आपने इतना पैसा दिया, तो एक बिट का कितना, डिवाइड कर दो इसको, तो एवरेज कॉस्ट ऑफ मेमोरी कितना हो जाएगा, S1 C1 plus S2 C2 plus S3 C3 divided by S1 plus S2 plus S3।
इसको जनरलाइज करें तो अगर आपके पास let's say N type की मेमोरीज हैं तो हम लिख सकते हैं summation I is equal to 1 to N S I C I divided by summation I is equal to 1 to N S I. क्या देगा ये? एवरेज दे देगा कि एक पर्टिकुलर मेमोरी का एवरेज कॉस्ट कितना है पर बिट का। एक बिट को स्टोर करने के लिए on an average memory system का इतना आपको मिलेगा कॉस्ट। कुछ याद आया? ऐसे ही फॉर्मूला हमने और भी कहीं देखा था, कहां याद रहेगा तुमको। हमने एवरेज सीपीआई निकालते वक्त भी ऐसा फॉर्मूला देखा था, अलग-अलग इंस्ट्रक्शंस के एवरेज नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस और एवरेज सीपीआई दे रखा था, उनका मल्टीप्लिकेशन करके और divide by number of instructions करके हमने एवरेज सीपीआई निकाला था। Similar type of formula, exactly same type. चलो आगे बढ़ते हैं, जो है आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है मेमोरी का Representation. जब कभी हम बात करते हैं एक semiconductor based memory, semiconductor based मतलब रैम, रोम, कैश। सेमीकंडक्टर एक पर्टिकुलर मटेरियल की बनी होती है, ये रैम, रोम और कैश। इनका अगर आप इन टाइप की मेमोरीज का अगर आप Representation देखोगे तो इन्हें कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, इनको रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है। पहले मैं Representation लिखता हूं और फिर एक्सप्लेन करता हूं। अगर आपका साथ बना रहेगा बड़ा मजा आएगा आपको भी। और जितने क्वेश्चंस हैं आपको जो नहीं बनते कि सर एड्रेस पता नहीं चल रहा है कैसे बनता है या एड्रेस कैसे निकलता है किसी मेमोरी का, तो वो आज आपको पूरा विजुअलाइज भी होगा और क्लियर भी होगा। और आज हम 5 7 10 क्वेश्चन सॉल्व करके जाएंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। बोलो अगर मजा आ रहा है तो रिस्पॉन्स करो कि हाँ आप लोगों को, आप लोग इंटरेस्टेड हैं और एक्साइटेड भी हैं। और अगर मजा आ रहा है तो सेशन को लाइक जरूर करें। तो मेमोरी is represented as, memory को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? रिप्रेजेंटेड लिख दिया मैंने, प्रेजेंटेड एज। मेमोरी को रिप्रेजेंट किया जाता है इस तरीके से, number of cells cross one cell capacity. ये तरीका होता है मेमोरी को रिप्रेजेंट कराने का। ये तरीका क्यों यूज करते हैं मैं वो भी आपको बताऊंगा फॉर श्योर, पर सुनो, ये है मेमोरी का Representation का तरीका। सर सेल क्या होता है?
वो जो बैटरी लगती है सेल, उसको बोलते हैं क्या कि वो जेल वाला सेल होता है? ये सेल अलग है मेमोरी वाला। होता क्या है देखो बताओ, जब हम कभी, हम मतलब जो भी डिजाइनर मैन्युफैक्चरर मेमोरी डिजाइन करता है ना, तो वो क्या करता है, मेमोरी में छोटे-छोटे, आप खाने बोल लो, पार्टीशन बोल लो, कि ऐसे छोटे-छोटे खाने बनाए जाते हैं, ऐसे छोटे-छोटे पार्टीशंस बनाए जाते हैं मेमोरी को डिजाइन करते वक्त। और ऐसे हर एक छोटे खाने को, एक खाना मतलब छोटा सा पार्ट है ना, ऐसे हर एक छोटे पार्ट को हम क्या कहते हैं, हम बोलते हैं मेमोरी का सेल। तो ऐसे मल्टीपल सेल्स छोटे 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 बनाए जाते हैं जब मेमोरी डिजाइन होती है। हर एक सेल की कैपेसिटी फिक्स होती है। अब कभी क्वेश्चन आपके दिमाग में आना नहीं चाहिए कि सर वेरिएबल साइज के सेल बना दे तो। अब अगर आपका दिमाग ही उल्टा चलेगा तो फिर मैं या और कोई कुछ नहीं कर सकता। बट द डिजाइन कंस्ट्रक्ट और डिजाइन मेथड इज लाइक दिस कि सेल, हर एक सेल का कैपेसिटी सेम होता है, ये मैन्युफैक्चरर बना के देता है। तो एक पर्टिकुलर मेमोरी में कितने नंबर ऑफ सेल्स हैं वो मल्टीप्लाई बाय एक सेल में हम कितना बिट्स या बाइट्स स्टोर कर सकते हैं, वो ऐसे हम करते हैं मेमोरी को रिप्रेजेंट। यह है मेमोरी का basic representation. Thank you Sonu. Okay now listen, अगर एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपके सामने लूं कि यह है आपके पास एक बहुत छोटा सा मेमोरी जिसमें आपके पास टोटल चार सेल्स हैं, हर एक सेल का कैपेसिटी एट बिट्स का स्टोरेज का है। अब आप बताओ जल्दी से टाइप करके कि कैसे आप इस मेमोरी को रिप्रेजेंट करोगे। Number of cells four cross one cell capacity, एक सेल में आप कितना डेटा रख सकते हो एट बिट्स का, तो आप ऐसे इस पर्टिकुलर मेमोरी को रिप्रेजेंट करोगे। बताओ ये क्लियर है या नहीं, इज दिस क्लियर और नॉट? अगर क्लियर है तो मुझे बताओ ताकि मैं आगे बढ़ पाऊं, है ना। ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। इस रिप्रेजेंटेशन से है ना तीन इंफॉर्मेशन डायरेक्टली डायरेक्टली मिल जाएगी। क्या है इंफॉर्मेशन तीन आपके पास? पहली इंफॉर्मेशन कितनी सेल्स हैं वो मिल गई, एक सेल का कैपेसिटी कितना है वो मिल गया, और तीसरी चीज, ओवरऑल मेमोरी का कैपेसिटी भी पता चल गया। मल्टीप्लाई कर दो उसको, इतना तो दिमाग चला लोगे ना, सीधे सीधे समझ में आ जाएगा। हाँ, हमारा माइंड बना ही इसलिए है कि जैसे जैसे वो देखता जाए, सुनता जाए, प्रोसेसिंग चलती रहे। फोर इंटू एट थर्टी टू, आप देख सकते हो थर्टी टू बिट का पूरा मेमोरी कैपेसिटी है। तो तीन चीजें आपको पता चल जाएंगी, एक नंबर ऑफ सेल्स, दूसरा टोटल एक पर्टिकुलर सेल में कितनी बिट्स बची हैं, एट बिट्स, और टोटल मेमोरी का कैपेसिटी कितना है, वो तीनों के तीनों चीजें आपको पता चल जाएंगी। इसलिए ये Representation बड़ा तगड़ा है। इतना क्लियर अगर है तो हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। चलो अब एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि हमने लिया एक मेमोरी, इस मेमोरी में है टोटल एट सेल्स। अब आप बताओ, अगर हर एक सेल का कैपेसिटी सिक्सटीन बिट का मैंने मान लिया तो कैसे रिप्रेजेंट करोगे इस पर्टिकुलर मेमोरी को? आठ सेल्स हैं, हर एक सेल का कैपेसिटी सिक्सटीन बिट का। जल्दी से बताओ कैसे रिप्रेजेंट करोगे इसको? इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लिखेंगे एट सेल्स इंटू नंबर ऑफ और number of bits पर सेल सिक्सटीन बिट्स लिख दिया, एट क्रॉस सिक्सटीन बिट का। ये है Memory Representation. तीनों इंफॉर्मेशन मिल गई, आठ सेल, हर एक सेल की सिक्सटीन बिट कैपेसिटी, एट इंटू सिक्सटीन हो जाएगा आपका टोटल कितना, कितना वन ट्वेंटी एट बिट्स का टोटल मेमोरी कैपेसिटी। कितना आसान है इसको रिप्रेजेंट करना। हाँ, अब देखो, आप जब कंप्यूटर सिस्टम में कोई मेमोरी चिप लगाते हो इस टाइप की, तो इतनी छोटी-छोटी नहीं रहती, इतना छोटा तो रहता नहीं, नहीं वो तो बड़ा रहता है, टू जीबी, वन जीबी, फोर जीबी, है ना। कैश मेमोरीज भी एमबीज वगैरह में रहती हूं। अगर बड़ी बड़ी है, सीपीयू को इतना बड़ा मेमोरी में से पूरा कंटेंट एक टाइम पे चाहिए नहीं, पूरा कंटेंट नहीं चाहिए होता है। सीपीयू को चाहिए सिर्फ और सिर्फ एक बाइट या एक वर्ड मैक्सिमम, एक बाइट या एक वर्ड मैक्सिमम चाहिए होता है सीपीयू को, बस। तो ये सीपीयू बताएगा कैसे कि मेरे को कौन सा बाइट चाहिए या कौन सा वर्ड चाहिए? उसके लिए सीपीयू को स्पेसिफिक एड्रेस जनरेट करना पड़ता है। पर सर यहां तो आपने कुछ एड्रेस वेड्रेस तो लिखा ही नहीं है, नहीं लिखा ना। ये देखो, सेल्स बनाने का मेन रीजन ही ये है कि सीपीयू हर एक सेल को एक्सेस कर सकता है इंडिविजुअली। सीपीयू हर एक सेल को एक इंडिविजुअल यूनिट की तरह एक्सेस कर सकता है, इसलिए ऐसी डिफरेंट डिफरेंट सेल्स बनाई।
और हर एक सेल को दिया एक नंबर। क्यों? ताकि यूनिकली सीपीयू किसी भी सेल को सिलेक्ट करके और बता पाए कि मुझे इसी सेल को एक्सेस करना है। जैसे आप धीरे से बोलते थे ना, नहीं मैं पापा मेरे को यही शर्ट चाहिए, तो यहाँ पे भी सीपीयू बोलेगा मेरे को यही सेल चाहिए, इसी सेल पे ही मुझे रीड राइट करना। तो उसके लिए साइंटिस्ट ने कहा कि एक काम करो, ठीक है, हर एक सेल को एक यूनिक नंबरिंग दे दो स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो। यहाँ पे नंबरिंग दे दो स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो, सेल नंबरिंग। क्या हो जाएगा उससे? सीपीयू वो सेल नंबर जनरेट करे और बताए मेमोरी को कि इस सेल पे मुझे एक्सेस करना है, रीड या राइट जो भी, और वो सेल एक्सेस हो जाए। अब ये जो मैंने अभी तक क्या लिखी है, नंबरिंग लिखी है, ये नंबरिंग होती है बाइनरी में। हाँ सर ये तो हमको पता है सर, एड्रेस और सब कुछ तो बाइनरी में होता है। हाँ हाँ हाँ, पूरा कंप्यूटर बाइनरी में काम करता है। तो हम क्या करेंगे, ये जो भी नंबर हमने लिखा है इसको हम बाइनरी में कन्वर्ट करने का कोशिश करेगा। चार अगर नंबर है तो बाइनरी में कैसे लिखोगे? Zero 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 one one zero और वन वन। अगर आठ नंबर हैं अलग-अलग तो इनको बाइनरी में कैसे लिखोगे? Zero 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 one two one one one, इस तरीके से। तो ये जो भी कुछ मैंने यहाँ लिखा हुआ है रेड कलर में, ये क्या है? ये है मेमोरी के addresses. Cell number is nothing but address. अरे कभी कोई एक कॉलोनी बनती है, उसमें ढेर सारे घर हैं एक जैसे दिखने वाले, तो उन घर को नंबर दिया जाता है। अ, वहाँ नंबरिंग शुरू होती वन से, कोई नहीं, हमारा Computer Science जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है। हम भी जीरो से स्टार्ट किए थे, आप भी जीरो से स्टार्ट किए हो, तब जाके आप पीक पे पहुंचोगे। तो Computer Science जीरो से स्टार्ट करता है, ठीक है। नंबर देना जरूरी है घर को, क्यों? ताकि किसी भी एक स्पेसिफिक मकान को, एक घर को यूनिकली एक्सेस किया जा सके। अच्छा आप मकान नंबर सिक्सटीन में रहते हो, अच्छा आपका हाउस नंबर फाइव है, टेन है, सेवेंटी है, क्या है, ताकि हर एक घर को अलग यूनिकली एक्सेस किया जा सकता है, इसलिए नंबर दिए गए, है ना। नंबर दिया गया, वही नंबर एड्रेस है। अच्छा मेरा house number fifteen is my address, तो यहाँ पे जो सेल नंबर होगा वही सेल का होगा एड्रेस। समझ गए बात? तो ये जो सेल नंबर्स हैं वो क्या है? एड्रेसेस। तो यहाँ भी जो सेल नंबर होंगे वो एड्रेसेस होंगे। तो क्या मैं एक स्टेटमेंट जो बोलता हूँ वो सच है या नहीं है, आप बताइएगा, ट्रू है या नहीं है। If you have a memory with four number of cells means the memory will have four number of addresses.
हर एक सेल का एक एड्रेस, चार सेल चार addresses. If you have a memory with eight cells then in that memory we will be having eight different number of addresses. क्या ये स्टेटमेंट सही है? यस। तो जो मैंने यहां पे Representation ये लिखा है, इस Representation को एक और तरीके से लिखा जा सकता है। वो क्या है? नंबर ऑफ सेल्स की जगह मैंने लिखा number of memory locations cross कितने नंबर ऑफ लोकेशंस हैं, जितनी सेल्स, क्रॉस क्या लिखूंगा, एक सेल का कैपेसिटी। एक सेल का कैपेसिटी ये है, मतलब एक एड्रेस पे आपने इतना डेटा स्टोर किया, दूसरे एड्रेस पे भी इतना डेटा, तीसरे एड्रेस पे भी इतना डेटा। तो मैं यहां लिखूंगा बिट्स ऑन पर लोकेशन। एक लोकेशन पे या एक एड्रेस पे आपने कितना बिट्स स्टोर किया। बताओ ये जो मैंने स्टेटमेंट लिखा वो करेक्ट है कि नहीं? समझ में आया कि नहीं आया? समझना जरूरी है। और तुम लोगों से मैंने एक चीज डिमांड की थी, क्योंकि अगर तुम लोग मुझे मोटिवेट नहीं करोगे तो मैं एनर्जी में कैसे पढ़ाऊंगा? देखो मेरे फिर जोक्स नहीं निकलेंगे, है ना। अगर तुम लोग बस आओगे, पढ़ोगे, चले जाओगे बिना कुछ बोले, बिना कुछ इंटरेक्ट किए, तो मेरे को ना मजा नहीं आता। मेरे को ऐसा लगना चाहिए कि मेरे सामने स्टूडेंट्स बैठे हैं, बात कर रहे हैं, तब जाके हमें थोड़ा एक मोटिवेशन आता है, एक थोड़ा एनर्जी आती है, और वो एनर्जी चाहिए आपसे, नहीं तो मजा नहीं आएगा पढ़ने में, फिर आपको मजा नहीं आएगा पढ़ने में। तो आपको मेरे को मोटिवेट करना है, keep talking, not nonsense and unnecessarily, but yes keep talking. चलो अब इतना अगर Representation आपको क्लियरली समझ में आया तो एक छोटी सी चीज यहां से निकल के आई, वो है कि एड्रेस कैसे निकलेगा। अगर हमें नंबर ऑफ सेल्स कहीं से पता चल जाए या नंबर ऑफ एड्रेसेस कहीं से पता चल जाए तो फिर एड्रेस का साइज निकल जाएगा। कैसे? अरे हम बताते हैं ना बबुआ, ई हमार काम है। अगर नंबर ऑफ सेल्स फोर थी, चार सेल्स, तो चार सेल की एड्रेसिंग करने के लिए कितनी बिट के एड्रेस की जरूरत पड़ी? कितनी बिट के एड्रेस की जरूरत पड़ी? दो बिट की। अगर हमारे पास आठ नंबर ऑफ सेल्स हैं मेमोरी के अंदर, तो कितनी बिट के एड्रेस की जरूरत होगी? तीन बिट के एड्रेस से काम चल जाएगा। अगर सोलह नंबर ऑफ सेल्स हुई तो फोर बिट्स में काम चलेगा।
है ना। तो इसका मतलब अगर नंबर ऑफ सेल्स है 2 की पावर समथिंग, तो वो समथिंग आपके पास आएगा एड्रेस का साइज की कितनी नंबर ऑफ बिट्स उस एड्रेस के लिए लगेंगे, उस मेमोरी के एड्रेस के लिए। तो अगर मैंने लिखा यहां पे कि 2 पावर एन नंबर ऑफ अगर आपके पास सेल्स हैं तो एन बिट का एड्रेस आपको लगेगा। और अगर आपके पास एक्स नंबर ऑफ सेल्स है, log of x base 2 number of bits का एड्रेस लगेगा। क्या इतना आप लोगों को समझ आया? हाँ सर, इतना तो समझ आया। चलिए अच्छी बात है, मतलब अभी दिमाग में तो क्लियर हो गया, फिर कल ऑटोमेटिक प्रोसीजर के अकॉर्डिंग दिमाग से क्लियर हो जाएगा, कोई बात नहीं। ओके अच्छी बात है, इतना अगर समझ में आ गया तो कुछ और पॉइंट्स के बारे में मैं बात करूंगा। ये नंबर ऑफ सेल्स निकालना हमारा प्राइम काम रहेगा अगर हमें एड्रेस पता करना है तो। याद रखो, लिख लो चाहो तो, कि जब भी कहीं एड्रेस की बात आती है तो नंबर ऑफ सेल्स निकाल लो। जैसे ही नंबर ऑफ सेल्स निकाले या number of total number of addresses निकाले तो एड्रेस साइज बिट्स में आसानी से निकल जाएगा। ओके क्लियर, यस नो, ठीक है। अब बात करते हैं, आपको मैंने एक चीज बताई थी कि मेमोरी दो टाइप की होती है, वर्ड एड्रेसेबल और बाइट एड्रेसेबल। किस किस को याद नहीं है? उल्टा पूछना पड़ता है, किस किस को याद है ऐसा पूछूंगा तो सब बोलेंगे हाँ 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 हाँ, हम सबको याद है सर। उल्टा पूछना पड़ता है, किस किस को याद नहीं है। बाइट एड्रेसेबल क्या होता है जल्दी से बताओ। वर्ड एड्रेसेबल का मतलब एक एड्रेस पे एक वर्ड। अब इस अभी जो कंसेप्ट मैंने समझाया है इसका मतलब कि एक सेल के अंदर एक वर्ड रख सकते हो आप, एक सेल के अंदर एक वर्ड रख सकते हो, एक सेल मतलब एक एड्रेस पे एक सेल, एक सेल के अंदर एक वर्ड रख सकते हो। बाइट एड्रेसेबल का मतलब हर एक सेल की कैपेसिटी एक एक बाइट की। इतना क्लियर है? इतना क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल। सोनू ने बड़ा इंटरेस्टिंग सा पॉइंट बताया है कि अगर क्वेश्चन में नहीं दे रखा हो तो डिफॉल्ट जो है मेमोरी बाइट एड्रेसेबल होती है। तो एक सेल पे एक वर्ड। अब मैं यहां पे अगर वो डेफिनेशन लिख दूंगा तो आप लोगों को याद भी रह जाएगी, समझ में भी आ जाएगा, रिकॉल भी हो जाएगा। One cell capacity is equal to one word.
और यहां पे एक सेल की कैपेसिटी कितनी होती है? One cell capacity is equal to 1 byte. Is it clear to everybody? Is that clear to everybody? If this is clear, then let's go and let's try to understand one more easy concept. Let's see byte addressable memory. ओहो, मजा नहीं आएगा, हिंदी जो है उसमें बड़ा ही मजा आएगा। अगर बाइट एड्रेसेबल लिया हमने तो वन सेल का कैपेसिटी वन बाइट, वन बाइट या एट बिट्स लिख सकते हैं। जी हाँ, चलो तो मैं एक मेमोरी लेता हूं। Assume there is a memory. Don't worry, आपके पीटने वाली मेमोरी नहीं रिकॉल कर रहा हूं मैं, एक नॉर्मल मेमोरी का साइज रिकॉल कर रहा हूं, वरना याद करोगे सर हमको बहुत पीटा है टीचर्स ने, घर पे मम्मी पापा ने भी बहुत पीटा है। क्या ये बाइट एड्रेसेबल मेमोरी है? Is this a representation of byte addressable memory? हमारे पास 128 के नंबर ऑफ सेल्स हैं, हर एक सेल की कैपेसिटी है 8 बिट्स की। 8 बिट हो या byte, 1 byte 8 bits is 1 byte. Yes, तो मैं इसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं? 128 के क्रॉस 1 बाइट। क्या ये बाइट एड्रेसेबल मेमोरी है? जी हाँ है। अब आगे की बात करते हैं, अगर मेमोरी बाइट एड्रेसेबल हो और एक सेल की कैपेसिटी एक बाइट होती है, हमें पता हो, तो हम इस क्रॉस वन को स्किप कर सकते हैं लिखना और डायरेक्टली लिख सकते हैं we do have 128 kilobyte memory. अगर ऐसा लिखा है तो आप सीधे-सीधे समझ जाना ये बाइट एड्रेसेबल मेमोरी है, अनटिल अनलेस मतलब बहुत अलग तरीके से लिखा हो क्लियर कट शब्दों में कि वर्ड एड्रेसेबल मेमोरी इतनी होनी चाहिए, ठीक है, है ना। 128 किलो बाइट मतलब 128 के सेल्स और एक बाइट का आपके पास हो जाएगा क्या, सेल का कैपेसिटी। ओके, अब कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं मैं बता देता हूं, ये छोटे-छोटे पॉइंट्स आपके लिए बहुत कारगर सिद्ध होंगे जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने जाओगे, नहीं तो फिर बताओगे कि सर ने तो बताया ही नहीं, सर इतनी छोटी-छोटी चीजें हमको पता ही नहीं थी। ये देखो, कभी अगर स्मॉल बी लिखा हुआ है तो वो बिट्स होता है, अगर कैपिटल बी लिखा हुआ है तो वो बाइट्स होता है। नहीं लिखा है क्लियरली तो याद रखें, जैसे ये इंटरनेट कनेक्शन देने वाले आपको बोलते हैं ना सर 16 एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी, उसमें बी छोटा लिखा रहता है, देख लेना एक बार, पक्का छोटा लिखा रहता है। क्यों? क्योंकि बिट्स में ना वैल्यू बड़ी दिखती है, 2 मेगाबाइट मतलब 16 मेगाबाइट बिट दिखता है वो, तो मेगाबिट पर सेकेंड 16 रहता है, पर बाइट में तो वो 2 मेगाबाइट का ही है, इसलिए वो छोटी है बी लिख देते हैं।
अब हम जैसों को अगर पता है तो वो पकड़ लेगा, नहीं पता है जिसको तो अरे बड़ी वैल्यू और 16 एमबीपीएस की स्पीड मिल रही है, याद रखना। और एक चीज, कभी-कभी ना यहां पे ऐसे शो करते वक्त दे रखा होगा डायरेक्टली 128 के क्रॉस 8 की मेमोरी, बिट बाइट कुछ नहीं लिखा, हो सकता है 128 के क्रॉस 1 मेमोरी डायरेक्टली ऐसा लिख दिया, बिट बाइट कुछ नहीं लिखा। अगर बिट बाइट कुछ नहीं लिखा तो बिट्स डिफॉल्ट मेमोरी कैपेसिटी का यूनिट होता है। बिट्स क्या है? बिट्स, याद रखिए, डिफॉल्ट यूनिट ऑफ स्टोरेज क्या होता है? बिट्स। नहीं दे रखा हो तो याद रखिएगा, नहीं तो क्वेश्चन में ना डायरेक्टली कभी ऐसा क्रॉस वन दे दिया, अब आप बोलोगे सर बाइट ले कि बिट ले, हमको तो पता ही नहीं था सर बाइट ले कि बिट ले, हम कंफ्यूज होकर छोड़ दिया क्वेश्चन। तो एक इतनी सी छोटी सी मिस्टेक के चक्कर में या छोटी सी मिस इंफॉर्मेशन के चक्कर में कोई क्वेश्चन मिस नहीं होना चाहिए, याद रख लेना इस चीज को। अब बढ़ते हैं आगे और एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को है ना बाद में सॉल्व करेंगे, इस क्वेश्चन को हम बाद में सॉल्व करेंगे, पहले ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। A memory has 16 bits address bus. Address bus पता है ना क्या होती है? सीपीयू से मेमोरी तक एड्रेस पहुंचाने का बस होता है, 16 बिट का है। तो 16 बिट का अगर एड्रेस बस है तो उस एड्रेस बस पे अगर आप 16 बिट का एड्रेस भेज सकते हो तो कितनी नंबर ऑफ सेल्स उस मेमोरी में हो सकती है। अगर नंबर ऑफ सेल्स आपको उल्टी पता करनी है, एड्रेस दे रखा है, नंबर ऑफ सेल्स कितनी हो सकती है, number of 2 power number of address bits, 2 power number of address bits, 2 power number of address bits कितना हो सकता है आपके पास, टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस हो सकते हैं। तो बताओ कि नंबर ऑफ मेमोरी लोकेशंस या मेमोरी एड्रेसेस कितने होंगे। ये 2 पावर 16 है, कॉपी करते वक्त 16 बन गया। क्या आंसर आना चाहिए? 16 बिट का एड्रेस है तो आपके पास नंबर ऑफ मेमोरी लोकेशंस होंगे 2 पावर 16, है ना। अब 2 पावर 16 को हम लिख सकते हैं 65536, या फिर लिख सकते हैं 2 power 6 is 64, 2 power 10 is kilo. All three are correct. अगर आपको ये पॉइंट याद नहीं है तो एड्रेसिंग में हम यूज करेंगे के 2 पावर 10 mega 2 power 20, giga 2 power 30। Addressing में हम के एम जी इस तरीके से यूज करेंगे, ठीक है, एड्रेसिंग के लिए। अगर हमें फाइनल आंसर टाइम में अगर चाहिए ना, टाइम मतलब सेकेंड, मिली सेकेंड, नैनो सेकेंड, तो इन्हीं को आप 10 की पावर में लोगे, 10 की पावर 3, 10 की पावर 6, 10 की पावर 9। तो ये आप इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हो। 2 power 10 is almost equivalent to 10 to the power 3, almost interchangeably use कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं। कब? जब आपको टाइम में फाइनल आंसर चाहिए तो 10 की पावर में ले लो। अगर बिट्स बाइट्स एड्रेसिंग या कैपेसिटी या लोकेशन या कुछ निकालनी है तो ये, ये ले लो, ठीक है। चलो अब ये वाला क्वेश्चन देखो, इसमें ये है ना 2 की पावर ए है, बताओ क्या आंसर आना चाहिए। मैं वेट करता हूं आपके आंसर का, बताओ क्या आंसर आना चाहिए। Memory is represented as A cross B, where A is number of locations, B is bits per location. Number of locations cross bits per location. हाँ, A सही लग रहा है। आगे A to 2 to the power A cross B, where A is number of address bits, B is number of bits per location. Address का साइज A bits है, तो 2 power A total number of addresses हो जाएंगे। हाँ, यही तो मैंने अभी इस क्वेश्चन में कराया। देखो, अगर एड्रेस बिट 16 बिट का एड्रेस मेमोरी तक पहुंचता है तो 2 power 16 will be number of addresses. हाँ, अगर ए बिट का एड्रेस सीपीयू को चाहिए तो 2 power A will be total number of addresses cross B, B is number of bits per location, B भी सही है। B cross A, where B is number of bits per location and A is number of locations. नहीं, उल्टा दे रखा है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि ये उल्टा दे रखा है। तो हम डी की तरफ जाएंगे, we will mark D as the correct answer. बहुत बढ़िया। चलो अब ये देखो, अ सीपीयू है which has 13 bits address bus, तो मेमोरी को एड्रेस 13 बिट का पहुंच जाता है, एंड 16 बिट डेटा बस, मतलब डेटा मेमोरी तक 16 बिट का पहुंच सकता है अगर आप चाहें तो। Maximum size memory which can be supported by CPU, कितनी साइज की मेमोरी सीपीयू सपोर्ट कर सकता है। अगर हम एक बार में 16 बिट का डेटा देते हैं तो हम मेमोरी को एक लोकेशन पे 16 बिट का डेटा स्टोर करने के लिए डिजाइन कर सकते हैं।
तो टोटल नंबर ऑफ लोकेशंस कितनी आएंगी मेमोरी में? 2 पावर एड्रेस बिट्स। और हर लोकेशन पे, क्योंकि हमें मैक्सिमाइज करना है मेमोरी को, हर लोकेशन पे कितनी बिट्स आप स्टोर कर सकते हो? 16 बिट्स चाहो तो मैक्सिमम। ये आ जाएगा आपके पास में टोटल मेमोरी का maximum size possible, maximum memory possible, है ना। अब इसको आपको बाइट्स में कन्वर्ट करना है क्योंकि यहां पे किलोबाइट दे रखा है, तो 16 बिट को बाइट में कन्वर्ट करो, ये आ जाएगा 2 पावर 13 क्रॉस 2 बाइट्स, ये आ जाएगा टोटल 2 पावर 14 बाइट्स। 2 पावर 14 होता है 16 और 2 पावर 4 होता है 16 और 2 पावर 10 होता है किलो, तो आ जाएगा 16 किलोबाइट। आंसर क्या आ जाएगा इस प्रश्न का? इस प्रश्न का हल होगा 16। स्मॉल बी लिखा किसी ने, बबुआ स्मॉल बी नहीं आएगा अंकुर जी, कैपिटल बी लिखना पड़ेगा, कैपिटल बी लिखना पड़ेगा। अभी थोड़ी देर पहले बताया था ना कि कैसे स्कैम चलता है स्मॉल बी और कैपिटल बी के बीच में, है ना। चलो ओके ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके स्क्रीन पर, बड़ा ही मजा आने वाला है। अ 32 बिट्स वाइड मेमोरी। अब ये एक नया वर्ड है, ये इसी टाइप के इतने सारे क्वेश्चन हम क्यों सॉल्व कर रहे हैं? क्योंकि एक पर्टिकुलर चीज की इंफॉर्मेशन को देने के मल्टीपल तरीके हो सकते हैं। जैसे कि एक एड्रेस पे 16 बिट हम स्टोर कर सकते हैं, उसका एक तरीका ये देख लिया मैंने। हाँ, एक एड्रेस पे कितनी बिट स्टोर करेंगे उसका एक और तरीका ये है, wide memory, 32 bit wide memory. 32 bit wide memory का मतलब है एक मेमोरी की लोकेशन पे 32 बिट का स्टोरेज चाहिए मुझे। अगर सीपीयू जनरेट करे एड्रेस तो उस एड्रेस पे सीपीयू को एक्सपेक्टेशन है कि मुझे 32 बिट्स चाहिए। इसका मतलब है ये, ये है मेमोरी, इस मेमोरी में हर एक एड्रेस पे 32 बिट्स चाहिए। इतनी डिटेल में तुमको कौन सिखाएगा, वो भी फ्री में। तो कुछ तो पेबैक लगता है यार मेरा भी, आप लोग थोड़ा तो पेबैक मुझे कर सकते हैं बाय लाइकिंग द सेशन अगर नहीं किया है तो, और शेयर करो ये सेशंस को अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उन्हें भी ऐसी लर्निंग मिले। मैं चाहता हूं कि हर एक स्टूडेंट जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट है हमारे कंट्री का, उसको बेस्ट क्वालिटी लर्निंग मिले, इसलिए पढ़ा रहा हूं इतना डिटेल में। बढ़ते हैं आगे।
तो नंबर ऑफ एड्रेसेस कितने हो जाएंगे? 2 पावर 24 क्रॉस हर एक एड्रेस पे कितनी बिट्स? 32 बिट्स। बट हमें आंसर चाहिए बाइट्स में, तो क्या लिख सकते हैं इसको? 2 पावर 24 क्रॉस 32 बिट को लिखा 4 बाइट, ये हो जाएगा टोटल 2 पावर 26 बाइट कैपेसिटी, और टोटल हो जाएगी हमारे पास 64 मेगाबाइट। 2 पावर 6 is 64, 2 power 20 is 60, uh, 2 power 20 is mega, mega है, हाँ मेगा नहीं है, है ना, मेगाबाइट्स। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न थोड़ा डिफरेंट टाइप का, एड्रेसिंग एड्रेसिंग तो बहुत होगी, कुछ और देख लेते हैं। जब कभी अगर आपको यह कहा जाए कि मेमोरी साइकिल टाइम, तो मेमोरी साइकिल टाइम का मतलब होता है कि मेमोरी में एक लोकेशन पे रीड या राइट करने में कितना टाइम लगता है। अगर मेमोरी का साइकिल टाइम बता दिया जाए तो क्या बताया जाएगा उस साइकिल टाइम में? मेमोरी में एक पर्टिकुलर लोकेशन पे रीड या राइट करने के लिए कितना टाइम लगता है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि अगर मेमोरी बाइट एड्रेसेबल है तो एक बाइट को राइट करने में कितना टाइम लगेगा वो दे रखा होगा साइकिल टाइम। अगर मेमोरी वर्ड एड्रेसेबल है तो एक वर्ड को रीड या राइट करने के लिए कितना टाइम लगेगा वो बता रखा होगा। तो अगर मेमोरी का साइकिल टाइम दे रखा है, कहां लिखें, यहां लिख देते हैं मेमोरी साइकिल टाइम। क्या होगा मेमोरी का cycle time? Memory cycle time होगा time required to perform read or write on one cell, one cell या one location in memory. इस मेमोरी में एक सेल पे या रीड या राइट परफॉर्म करने में कितना टाइम लगता है, वो क्या होगा? मेमोरी का साइकिल टाइम। अब अगर एक क्वेश्चन में यहां पे मेंशन है कि भैया मेमोरी का साइकिल टाइम दे रखा है 200 नैनोसेकेंड का, इसका मतलब क्या है? 200 नैनोसेकेंड में मेमोरी में एक रीड या एक राइट परफॉर्म हो सकता है। अब आगे क्या दे रखा है? आगे दे रखा है ये the maximum rate at which the memory can be accessed, किस रेट से मेमोरी एक्सेस हो सकती है। क्वेश्चन में मेंशन है कि default by default byte addressable memory है, तो अभी जो मैंने लाइंस बोली ना उसको रिपीट करता हूं। 200 नैनोसेकेंड में आप मेमोरी में एक सेल, एक सेल मतलब एक बाइट, बाइट एड्रेसेबल मेमोरी है इसलिए एक बाइट को रीड या राइट कर सकते हो, है ना, कर सकते हो। और साइकिल टाइम कितना दे रखा है, 200 नैनोसेकेंड का। तो क्या मैं लिख सकता हूं कि इन 200 nanosecond time the accessed content is how much? Memory accessed for how much byte? 1 byte. 200 nanosecond में आप एक बाइट एक्सेस कर सकते हो। ओके, तो हमें रेट निकालना है, तो हम एक काम करते हैं, पर नैनोसेकेंड का रेट निकाल लेते हैं कि मेमोरी से आप कितना डेटा एक नैनोसेकेंड में एक्सेस कर सकते हो। वो होगा 1 बाइट डिवाइड बाय 200, ये हो जाएगा 1 डिवाइड बाय 200 बाइट्स पर नैनोसेकेंड। बट इनको चाहिए पर सेकेंड में, अगर इनको चाहिए पर सेकेंड में, ओके, तो in 1 second how much memory access can be done for the data? 1 byte divide by 200, nanosecond को बनाओ सेकेंड, एक second is equal to 10 to the power minus nine nanosecond होता है ना, ये हो जाएगा पर सेकेंड। 10 टू द पावर माइनस नाइन को ऊपर लेके जाओ, लेके जाएंगे तो क्या बनेगा, 10 to the power 9 divide by 200 bytes per second. अब 10 to the power 9 divide by 200, एक काम करते हो 1000 अलग निकाल लो, तो 1000 अलग निकाला, डिवाइड बाय 200 आ जाएगा 5, 5 इंटू 10 टू द पावर 6, तो क्या हम लिख सकते हैं 5 mega bytes per second. 10 to the power 6 और 5 इंटू 10 टू द पावर 6 बचेगा, 10 टू द पावर 6 को हमने मेगा लिख दिया, आप लिखो तो डायरेक्टली मेगा की जगह 10 टू द पावर 6 भी लिख सकते हो। 5 इंटू 10 टू द पावर 6 मेगाबाइट पर सेकेंड आपके पास बचा रहेगा। क्या होगा ये? ये होगा 5 मेगाबाइट पर सेकेंड की आपकी मेमोरी की एक्सेस रेट है। ऐसे ढेरों सारे क्वेश्चन आएंगे जब साइकिल टाइम दे रखा हो उससे आपको रेट निकालना है, या रेट दे रखा हो उससे एक बाइट या दो बाइट का ट्रांसफर टाइम निकालना है। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आएंगे, तो मैंने यहां सॉल्व कर दिया है। 5 megabyte per second will be your answer.
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। gate 2016 का एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अभी तक हमको एड्रेसेस और वर्ड दे रखे होते थे, एड्रेसेस और डेटा दे रखा होता था, हम मैक्सिमम साइज निकालते थे। अब मैक्सिमम साइज दे रखी है और एड्रेस निकालना है, कैसे निकालेंगे देखते हैं, रुको तो सही, थोड़ी देर तो रुको, बताता हूं। A processor can support a maximum memory of 4 GB. Maximum size है 4 जीबी, ठीक है। आगे दे रखा है where the memory is word addressable, memory word addressable है, हर एक एड्रेस पे एक वर्ड रखा हुआ है। A word consist of 2 bytes. The size of address bus of processor is how many bits? अगर हमें एड्रेस निकालना है तो नंबर ऑफ सेल्स निकालनी पड़ेगी, नंबर ऑफ सेल्स या नंबर ऑफ मेमोरी लोकेशंस निकालने पड़ेंगे, है ना। अब यहां दे रखा है कि मेमोरी में इतना डेटा आप स्टोर कर सकते हो और एक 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 सेल पे कितना डेटा आप स्टोर कर सकते हो, हर एक सेल पे आप स्टोर कर सकते हो 2 बाइट का डेटा। वर्ड एड्रेसेबल मेमोरी है, 2 बाइट का डेटा होगा। समझ में आई बात? 2 बाइट का डेटा होगा हर एक सेल पे। तो आप देखो ये है आपके पास मेमोरी, 2 बाइट यहां, 2 बाइट यहां, 2 बाइट यहां, ऐसे आपने ढेर सारे दो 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 बाइट के सेल्स बना रखे हैं। मेमोरी वर्ड एड्रेसेबल है और टोटल कैपेसिटी कितनी दे रखी है, 4 जीबी। तो 4 जीबी अगर है आपके पास, ओहो टोटल कैपेसिटी, तो दो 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 बाइट के ऐसे कितने नंबर ऑफ सेल्स आएंगे। नंबर ऑफ सेल्स अगर आपको निकालना है तो आपको पता करना है total capacity divided by 1 cell capacity, निकाल लो। यही तो करते हो, number of cells cross 1 cell capacity is total capacity. तो total capacity divide by 1 cell capacity is number of cells. कितना हो जाएगा ये, बाइट से बाइट कैंसिल, जी बचा रह जाएगा, बचा रहेगा two G. Two G means two is two power one, G is two power thirty, two total two power thirty one. अगर total two power thirty one number of cells हैं तो एड्रेस का साइज कितना होगा, लॉग ऑफ दिस 31 बिट्स का, 31 बिट्स का एड्रेस आपको लगेगा।
अब एक बात बताओ, इस 31 के पहले एक लाइन लिखी, एक वर्ड लिखा है एटलीस्ट, कोई इसका मीनिंग बता देगा मेरे को? ये क्यों लिखा? देखो, अगर आपको एक ऐसी मेमोरी एक्सेस करनी है जिस मेमोरी में टू पावर थर्टी वन सेल्स हो, तो 31 बिट का एड्रेस से काम चलेगा, चलेगा। क्या 30 बिट के एड्रेस से काम चलेगा? ओहो हो, कहां पहुंच गए हम? 30 बिट के एड्रेस से काम चलेगा? नहीं। 30 बिट के एड्रेस चलेगा? नहीं। 29 से तो बिल्कुल ही नहीं, 28 से और ही नहीं। क्या 32 बिट के एड्रेस से काम चल जाएगा? 32 बिट के एड्रेस से काम चल जाएगा? जी हाँ, 32 बिट के एड्रेस से आप 31 बिट का एड्रेस एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। एमएसबी को 0 रख लो सारी। क्या 32 के बाद 33 बिट का भी एड्रेस काम करेगा? बिल्कुल करेगा। तो कम से कम 31 बिट का एड्रेस चाहिए। अगर आपका एड्रेस बस का साइज उससे भी बड़ा हुआ 32, 33, 34, 35, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एटलीस्ट 31 लगेगा, उससे ज्यादा भी होगा तो चलेगा। समझ में आई बात? समझ में आ गई बात, है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न अब ये तुमको करने का है, तुम्हारे लिए है ये। जल्दी से सॉल्व करके मेरे को आंसर बताओ, जल्दी बताओ। I am waiting here. Good Shiva, nice. Consider a memory of size 8 gigabytes. The number of bits required for accessing the memory is, okay, number of address bits. यहां पे एड्रेस आना चाहिए, हाँ? Number of address bits required to memory to access the memory is this if memory is byte addressable. तो सबसे पहले अगर बाइट एड्रेसेबल है 8 जीबी, तो आप रिप्रेजेंट करते हो मेमोरी को 8 जीबी को इस तरीके से, 8G क्रॉस 1 बाइट, है ना। 8G is 2 power 33। कैसे लिखा? G is 2 power 30, 8 is 2 power 3 cross 1 byte. तो यहां से एड्रेस का साइज निकल जाएगा 33 बिट्स का।
तो पहले इसके लिए आंसर आ जाएगा 33 बिट्स। काफी सारे लोगों ने आंसर दे रखा है। सेकंड, अगर मेमोरी वर्ड एड्रेसेबल है और 32 बिट्स का वर्ड है, 32 बिट्स मींस व्हाट? 4 बाइट्स। तो सेकंड आपके पास होगा एट जीबी को आप ऐसे लिख सकते हो, two G number of cells cross 4 byte at location. अगर आप ऐसे नहीं लिख पाते हो तो आप कैलकुलेट भी कर सकते हो। कैसे? नंबर ऑफ सेल्स कैलकुलेट कर लो अलग से। अभी थोड़ी देर पहले बताया number of cells will be eight GB divide by 4 byte. दोनों बाइट्स में कन्वर्ट करना जरूरी है। ये 32 बिट्स को हम 4 बाइट्स लिख सकते हैं, है ना। टू जी टू पावर थर्टी वन, तो हम इसको लिख देंगे two G cross four byte, two power thirty one cross four byte. तो यहां से एड्रेस साइज निकल आएगा 31 बिट्स का, है ना। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर 33, सेकंड का आंसर आ जाएगा आपके पास 31। क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। तो अब आपसे इस टाइप के क्वेश्चन बन जाएंगे। देखो ऐसे ना डायरेक्टली बहुत कम क्वेश्चन आते हैं। एक यही क्वेश्चन मैंने रिसेंटली देखा है जो एड्रेसिंग से रिलेटेड है, डायरेक्ट क्वेश्चन आया है। डायरेक्ट नहीं आते हैं बट इनडायरेक्टली बहुत काम आता है। कैश में हम देखेंगे बहुत बार मेमोरी का साइज दे रखा होगा, एड्रेस साइज पूछा जाएगा। ये बहुत सारे ऐसे कन्वर्जन्स आएंगे अलग-अलग क्वेश्चंस में जहां पे हमें मेमोरी के एड्रेस को निकालने की जरूरत पड़ेगी एज इंटरमीडिएट छोटी सी वैल्यू, ताकि हम आगे बढ़ पाए, है ना। तो हो सकता है डायरेक्टली बट नहीं, डायरेक्टली नहीं बट एटलीस्ट इनडायरेक्टली ये कंसेप्ट काम में आ जाए। अब मुझे बताओ कि क्या कभी कोई प्रॉब्लम आएगी, ट्रबल आएगी किसी भी मेमोरी का एड्रेस निकालने? देखते से ही, जैसे ही आप एड्रेस और ये सब देखोगे, देखते से ही आपको क्या आ जाना चाहिए, एड्रेस का साइज निकल आना चाहिए दिमाग में, है ना। चलो ओके, एक और क्वेश्चन है छोटा सा। The address bus width of a memory of size this is how much. Memory दे रखी है, एड्रेस बस विड्थ पूछा है कि एड्रेस का बस का विड्थ कितना होगा अगर मेमोरी इस साइज की है तो। अगर मेमोरी इस साइज की है 4096 is 2 power 12 into 8 bits, तो you can write it as 2 power 12 into 8 bits. यहां से आपको मेमोरी का एड्रेस पता चल जाएगा 12 बिट्स का।
अनूप, मैं बस कोशिश करता हूं कि आप लोगों को चीजें विजुअलाइज हो जाएं, आप सीख पाओ, और जब आप सीखते हो तो डेफिनेटली आपको बड़ा मजा आता है। बस एक चीज और है, जो आपने लर्निंग की है उससे आप क्वेश्चन सॉल्व करने के काबिल बन जाएं एग्जाम में। तो जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने के काबिल बन जाएंगे एग्जाम में, फाइनल एग्जाम में, और आपका रैंक अच्छा आ जाएगा, तो I will be happy, very very happy. आपको बस एक काम करना है, जिस दिन रिजल्ट आएगा मैं लाइव तो रहूंगा, आप लोग लाइव आके और अपना रिजल्ट बिल्कुल बता दिया जाए। अ, दुर्गेश नंदन जी, मेरे चैनल पे सर एक ही सर ने आ, लिया है, अरुण कुमार दुबे जी सर ने लिया है डिजिटल, वो यूनिवर्सिटी के लिए लिया है। अगर आपको यूनिवर्सिटी के लिए पढ़ना है तो वो कंप्लीट है, पूरा कंप्लीट है, यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए उन्होंने पढ़ा है। और अगर आपको gate के लिए पढ़ना है तो अंकित सर का पढ़ लीजिए, अंकित गोयल सर का, ठीक है। चलो, तो अब नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करेंगे मेन मेमोरी, जो कल है हमारा। और मेन मेमोरी में रैम रोम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन बहुत रिसेंटली बहुत सारे पूछे गए हैं। उसके बाद हम मेमोरी चिप्स के बारे में पता करेंगे कि मेमोरी चिप्स कैसे डिजाइन होती है, उसमें क्या-क्या सिग्नल्स लगते हैं, कैसे एक्सेस होता है। और उसके बाद में हम चिप सिलेक्ट सिग्नल और उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे क्योंकि ये भी रिसेंटली पूछा गया है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं इस मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन से, तो बिल्कुल मिस नहीं करेंगे फ्यूचर के lectures. किसी भी इंसान को आप यहां जो पढ़ रहे हैं, किसी लर्नर को ऐसा लगता है कि हमारा gate का प्रिपरेशन और अच्छा हो सकता है अगर हमें गाइडेड स्टडी मिले, तो आप यहां पे गाइडेड स्टडी के लिए आ सकते हैं प्लस पे। अगर आपको ज्यादा पर्सनलाइज्ड या कस्टमाइज्ड प्रिपरेशन चाहिए तो आप आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं, जिसमें प्लस के बेनिफिट्स के साथ में और पर्सनल बेनिफिट्स मिलेंगे, पर्सनल कोच के, पर्सनलाइज्ड डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर के, पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस के, कस्टमाइज्ड स्टडी प्लानिंग के, ट्रैकिंग और your performance से रिलेटेड और भी बहुत अच्छे बेनिफिट मिलेंगे आइकॉनिक में। कोई भी Subscription आप लेना चाहें, चाहते हैं तो जल्दी ले लें क्योंकि ये प्राइसेस अब बढ़ने वाले हैं और प्राइसेस बहुत जल्दी ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो अगर आपको कम प्राइसेस में सेम प्राइस में जाए, मिल जाएगा अभी, तो यूज कर लो कोड वीदीप10 और Subscription ले लो with 10% instant discount plus my personal guidance. कोई भी Subscription लो, चाहे प्लस हो या आइकॉनिक हो, अगर आपको 23 भी टारगेट में है तो आप 24 मंथ्स का ही Subscription लें। रिकमेंडेशन है ऐसा मेरा, क्योंकि आपको एग्जाम के बाद में भी आईआईटी में एडमिशन के लिए या किसी और कॉलेज में एडमिशन के लिए रिटन टेस्ट और इंटरव्यू देने पड़ सकते हैं। तो इन सब के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इन सब के लिए आपको एग्जाम के बाद और प्रिपरेशन लगेगी और टाइम लगेगा जिनमें आप ये सब प्रिपेयर करेंगे तो कैसे ये आपको एक्सेसिबल होंगे, उसके लिए आपको ये Subscription काम आएगा, जहां से आपने सीखा है वहीं से आप और सीखते रह जाएंगे। टॉप क्लास एजुकेटर्स हैं जो आपको अपने कोर्सेज के बेस्ट लर्निंग देंगे और अलग-अलग बैचेस भी स्टार्ट हुई हैं gate 22, 23 दोनों के लिए। तो जल्दी से Subscription लेके ये बैचेस ज्वाइन कर लो ताकि आपके कोर्सेज जल्दी जल्दी फिनिश हो जाए। अगर आपको ज्यादा Subscription डिस्काउंट चाहिए तो Unacademy का Combat लिखो, इट्स एन स्कॉलरशिप टेस्ट। ये कैसे एक्सेस कर सकते हो आप Unacademy के स्कॉलरशिप टेस्ट को? लिखो Unacademy Combat, आपको आ जाएगा सर्च बार में, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है इसकी लिंक, एक्सेस करके आराम से Combat के लिए एनरोल कर सकते हो। Combat के लिए एनरोल करने के लिए आपको कोड लगेगा, ये कोड यूज कर लेना VDEEP10। कब है Combat? 26 संडे 11 AM। ये Combat से फायदा क्या है, आपको अप टू 100% का डिस्काउंट मिल सकता है for Unacademy Plus subscription, up to 100% heavy discount मिल सकता है। दूसरा फायदा है इस Combat को लिखने का, आपको पता चलेगा कि आप कहां लाई कर रहे हो, कहां स्टैंड कर रहे हो अपनी कॉम्पिटिटर्स के अगेंस्ट, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा अच्छा फाइन ट्यून कर पाए फ्यूचर में आने वाले टाइम में। जितने लोग हैं जिनको ये पीडीएफ चाहिए क्लास की जो मैं अभी पढ़ा रहा हूं उसकी नोटिफिकेशन चाहिए, हमारे क्लासेस कब होने वाली हैं उनके, हमारे क्लासेस से रिलेटेड अनाउंसमेंट्स चाहिए, ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, यहां पे आपको सारा पीडीएफ मिल जाएगा। और इस चैनल को सपोर्ट करो बॉस, ताकि हम और अच्छा नया और ज्यादा इनोवेटिव और ज्यादा कंटेंट आपको फ्री प्रोवाइड करवा पाए। Like and share the content which I am delivering here. Subscribe कर लो चैनल को एंड टर्न ऑन कर लो notification. Thank you so much for joining here and keep learning guys, ताकि आप लोग इस लर्निंग को यूज कर पाओ अपने करियर बिल्डिंग एक्टिविटी के लिए। See you, happy learning, bye bye.